आप सभी का Super Concept Classes में स्वागत है और आज की इस वीडियो में आप लोगों को Class 12 Political science के very very important Subjective questions बताने वाला हूं, जो आप लोगों के एग्जाम में डायरेक्ट पूछा जाएगा। देखिए, इससे बाहर कुछ भी नहीं आने वाला है, इसलिए आप लोग हर एक चीज़ को कर लीजिए। यहाँ पर मैं आपको बहुत ही सिंपल तरीके से बताने वाला हूँ, हर एक चीज़ आप लोगों को समझ में आएगा। भले ही वीडियो का लेंथ थोड़ा बड़ा होगा, लेकिन हर एक चीज़ आप लोगों के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। आप लोग हर एक चीज़ को करिए। अगर आपको वीडियो पसंद आता है तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, जितना हो सके वीडियो को शेयर कर दीजिएगा। तो चलिए शुरू करते हैं और एक एक करके हर एक चीज़ को देख लेते हैं। और ऐसे मैंने Political science का बहुत सारा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन का वीडियो बना दिया है। इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में चले जाइए, वहां पर आप लोगों को लिंक मिलेगा, वहां पर जाकर आप लोग हर एक चीज़ को देख सकते हैं। तो देखिए, हमारे पास जो सबसे पहला क्वेश्चन है क्या है कि भारत के लिए विविधता में एकता का क्या अर्थ है। मतलब विविधता में एकता का माने क्या होता है आपको बताना है। या फिर प्रश्न ऐसे पूछा जा सकता है कि भारत में विविधता में एकता है, स्पष्ट कीजिए, ठीक है, इसके बारे में बताना है। यानी कि विविधता में एकता का जब भी कोई भी प्रश्न आएगा यही उत्तर आपको लिख देना है। ये जो प्रश्न है बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, आप लोग देख सकते हैं बिहार बोर्ड 2015 में, बिहार बोर्ड 2017 में पूछा गया है, झारखंड बोर्ड के लिए भी बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो चलिए देखते हैं, एक एक करके हर एक चीज़ को समझते हैं। देखिए, विविधता में एकता माने होता क्या है? विविधता में एकता होना अर्थात अलग-अलग होने पर भी एक होना। मतलब हमारा देश जो भारत है, इसमें अगर आप लोग देखेंगे तो अलग-अलग धर्मों के लोग हैं, अलग-अलग जाति के लोग हैं, अलग-अलग भाषा बोलने वाले लोग हैं, अलग-अलग संप्रदाय के लोग हैं, लेकिन फिर भी यहाँ पर एकजुट है। वही चीज़ होता है विविधता में एकता, यानी कि अलग-अलग होने पर भी एक होना। यानी कि भारत में अनेक धर्मों, जातियों, संप्रदायों, भाषाओं, संस्कृतियों के लोग रहते हैं, फिर भी नेहरू के शब्दों में सभी एकता के अदृश्य धागों से बंधे हैं। यही होता है विविधता में एकता का अर्थ। आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। अगला क्वेश्चन देख लीजिए, यहाँ पर क्वेश्चन नंबर टू हमें यहाँ पर क्या दिया गया है कि राष्ट्र निर्माण का अर्थ बताइए। राष्ट्र निर्माण का माने होता क्या है? देखिए, हमारा जो भी देश होगा, देश के अंदर जो भी क्षेत्र है, अगर उसको हम लोग क्या करें, इस प्रकार से गठन करें या फिर पुनर्गठन करें, अगर वो वैध हो जाए, इससे क्या होगा, जो हमारा राजनीतिक या फिर जो आर्थिक व्यवस्था है क्या होगा, सुचारू रूप से चलना शुरू हो जाएगा। इसी को बोला जाता है राष्ट्र निर्माण, ठीक है। तो देख लीजिए, जैसे आप लोग एक चीज जानते होंगे, जैसे कि मान के चलिए कोई भी हमारा इलाका होता है, अलग अलग इलाका, जैसे कि मान के चलिए हमारा जैसे ये इलाका हो गया, फिर इधर कोई इलाका हो जाएगा, इसका जो जैसे कि कोई पुलिस स्टेशन वगैरह पड़ेगा, इसका मतलब अलग होगा, इसका अलग होगा, इसका जो पुलिस रहेगा इधर कुछ हस्तक्षेप नहीं कर सकता है, ये जो पुलिस रहेगा इधर हस्तक्षेप नहीं कर पाएगा। मूवी में, मूवी वगैरह में आप लोग देखते होंगे, बस बिल्कुल वही होता है। तो यहाँ पर हमारा जो राष्ट्र निर्माण होता है क्या कि देश के प्रांतों, जो भी देश का जो भी प्रांत है या फिर जो क्षेत्र है, ठीक है, क्षेत्रों का ऐसा गठन या पुनर्गठन किया जाए, इसका हम लोग इस प्रकार से गठन करेंगे या फिर पुनर्गठन करेंगे जिससे लोग वैध मान लें, जिसको लोग वैलिड माने मान ले उसको, ठीक है, ताकि राजनीतिक और आर्थिक व्यवस्था सुचारू रूप से काम कर सके। ये हो जाएगा राष्ट्र निर्माण का अर्थ। ये जो हमारा अगला वाला जो प्रश्न है बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट है, इसको आप लोग कर लीजिए, इसको आप लोग कर लीजिए। यहाँ पर ये क्वेश्चन नंबर थ्री जो है बहुत ही सुपर डुपर हिट प्रश्न है। क्या है कि राष्ट्र निर्माण की नेहरू मॉडल की विवेचना करें। जो राष्ट्र निर्माण हमारा जो हुआ है, इसमें जो नेहरू ने जो मॉडल प्रस्तुत किया है उसके अकॉर्डिंग आप लोगों को बताना है। तो चलिए एक एक करके डिस्कस करते हैं।
तो देखिए हमारे पास जो सबसे पहला पॉइंट है क्या कि भारत एक गण, एक स्वतंत्र गणराज्य है। नेहरू ने क्या कहा कि भारत जो है वो क्या एक स्वतंत्र गणराज्य है। यहाँ पर हम लोग हर एक चीज को स्वतंत्र रूप से कर सकते हैं। ठीक है, आगे क्या है कि भारत विश्व शांति की स्थापना में अपना पूर्ण योगदान देगा। जहां पर भी विश्व शांति का बात होता है भारत एकदम फुल सपोर्ट करने वाला है। देश की एकता एवं अखंडता की रक्षा राष्ट्रीय कानून के अनुसार की जाएगी। हमारे देश का जो एकता है, जो अखंडता है, हमारे देश का जो कानून है, राष्ट्रीय जो कानून जो है, उसी के अकॉर्डिंग हर एक चीज होगा। आगे चलिए, आगे क्या देख लीजिए। आगे हमारा जो है भारत जो होगा देसी रियासतों और ब्रिटिश प्रांतों का एक संघ होगा। इसका माने हो गया, देखिए हमारा देश जिस टाइम गुलाम था उस टाइम क्या हो रहा था, बहुत सारे ऐसे क्षेत्र थे, बहुत सारे ऐसे जगह थे जहां पर ब्रिटिश यानी कि अंग्रेज डायरेक्ट शासन करता था, उसको बोला जाता है ब्रिटिश प्रांत। और जहां पर राजा महाराजा शासन करता था उसको बोला जाता है देसी रियासत। तो यहाँ पर जो नेहरू ने जो मॉडल प्रस्तुत किया है उसमें बोला गया है कि जो भारत होगा ना वो क्या होगा, देसी रियासत जो है और जो ब्रिटिश प्रांत है सबको मिलाकर एक संघ बनेगा। तो वही चीज यहाँ पर लिखा गया है। फिर आगे चलते हैं, अगला जो पॉइंट देख लीजिए क्या है कि भारत का संविधान सबके लिए एक समान होगा। भारत देश का जो संविधान है वो सबके लिए एक समान होगा, चाहे कोई अमीर हो, गरीब हो, हिंदू हो, मुसलमान हो, सिख हो, ईसाई हो, काला हो, गोरा हो, कोई भी भाषा बोलने वाला हो, कुछ भी हो, सबके लिए यहाँ पर जो संविधान होने वाला है समान समान होगा। अल्पसंख्यकों तथा समाज के दुर्बल, पीड़ित और कमजोर वर्गों के लिए संविधान में विशेष प्रावधान होगा और उन्हें विशेष सुरक्षा दी जाएगी, जो कि साफ साफ लिखा गया है। भारत के सभी लोगों को समान रूप से सामाजिक और आर्थिक अधिकार दिया जाएगा, सभी को समान रूप से हर एक चीज दिया जाएगा। फिर आगे क्या कि संविधान के संपूर्ण शक्ति जनता में निहित होगी। संविधान का जितना भी शक्ति है, पावर है, सब कहाँ निहित है, तो जनता में है। ठीक है, आगे चलिए, आगे देख लीजिए। अगला जो प्रश्न है बहुत ही अच्छा सा प्रश्न है, देखिएगा आपको हर एक चीज समझ में आ जाएगा। मैं एक बार पढ़ूंगा, एक बार समझाऊंगा, आप लोगों को हर एक चीज क्लियर से समझ में आ जाएगा। इसलिए आप लोग वीडियो पर बने रहिए। वीडियो का लंबाई भले ही बड़ा हो रहा है लेकिन आप लोगों के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। और जहां तक मुझे पता है कि आप लोग जो है ना Subjective वाला वीडियो बहुत ही कम देखते हैं, खैर कोई दिक्कत नहीं, फिर भी मैं वीडियो बनाऊंगा, आप लोग देखिए, जितना हो सके तैयारी करिए। अगला जो प्रश्न है क्या है कि कश्मीर के समस्या पर एक निबंध लिखिए। देखिए कश्मीर का समस्या पर जो भी क्वेश्चन आएगा आप लोगों को यही आंसर लिख देना है। या फिर प्रश्न ऐसे आएगा कि जम्मू कश्मीर समस्या के मुख्य मुद्दों का वर्णन कीजिए। चलिए देखिए, कश्मीर समस्या भारत के गले की हड्डी बन गया है, जिसके आड़ में भारत को तबाह करने का घिनौना खेल चल रहा है। देखिए एक्चुअल में आए दिन सुनने को मिलता है कि कश्मीर में मतलब हमला होते रहता है। और देखिए अभी जो एक मतलब मूवी आया है जो कश्मीर फाइल करके, उसमें जो कश्मीरी पंडित को जिस प्रकार से उनका संहार किया गया था, हर एक चीज़ उसमें दिखाया गया है। खैर कोई दिक्कत नहीं। देखिए यहाँ पर एक्चुअल में हुआ क्या था, भारत में लगभग पाँच सौ बासठ देसी रियासतें थी। जिस टाइम का बात है, मतलब स्वतंत्रता के पहले का बात है, उस टाइम करीबन करीबन पाँच सौ बासठ देसी रियासतें भारत में थी। उन्नीस सौ सैंतालीस के भारत स्वतंत्रता अधिनियम में प्रावधान था कि देसी रियासत या तो भारत में मिल जाए या फिर पाकिस्तान में मिल जाए या फिर अपने आप में स्वतंत्र रहे।
देखिए यहाँ पर तीन ऑप्शन था, जो भी देशी रियासत था उनके पास तीन ऑप्शन था। पहला ऑप्शन दिया गया था कि या तो वह भारत में मिल जाए, दूसरा ऑप्शन था कि या तो वह पाकिस्तान में मिल जाए, तीसरा ऑप्शन था कि या तो वह अपने आप में स्वतंत्र रहे, माने जो भी काम काज होगा अपने आप वो खुद ही देखेगा। फिर आगे क्या होता है देखिए, कश्मीर में जो राजा थे, कश्मीर का जो राजा था क्या नाम था, कश्मीर के राजा हरि सिंह ने तीसरा विकल्प चुना और अपने आप में स्वतंत्र रहना चाहा। ठीक है, उन्होंने थर्ड वाला जो ऑप्शन था यानी कि जो तीसरा विकल्प था उसी चीज को चुना, अपने आप में स्वतंत्र रहना चाहते थे, भारत में मिलना नहीं चाहते थे। वे जो थे ना, जो राजा हरि सिंह है, वे भारत में मिलना नहीं चाहते थे। वे सोचे कि हम कश्मीर में अकेले रहेंगे, अकेले राज करेंगे, हमें किसी से कोई लेना देना नहीं है, ना तो हम भारत के साथ मिलेंगे ना ही हम पाकिस्तान के साथ मिलेंगे। फिर देखिए यहाँ पे क्या होता है, जो पाकिस्तान होता है इस बात का फायदा उठा लेता है। कैसे, तो देखिए, इस स्थिति का लाभ उठाते हुए पाकिस्तान ने कश्मीर पर आक्रमण कर दिया। लो बेटा संभलो अब तुम। भारत सरकार वहां अपने सेनाएं नहीं भेज सकते थे क्योंकि अभी तक कश्मीर भारत में नहीं मिला था। देखिए जो कश्मीर था, कश्मीर के जो राजा थे हरि सिंह, उन्होंने क्या चाहा कि हम अकेले रहेंगे, अलग रहेंगे, ना ही हमें मतलब पाकिस्तान में मिलना है ना ही हमें भारत में मिलना है, वो अलग रहना चाहा। और ये जो बात है इसका खबर चल गया पाकिस्तान को। जैसे ही खबर चला पाकिस्तान उस पर आक्रमण कर दिया। और यहाँ पर एक यहाँ पर दिक्कत है कि भारत सरकार भी वहां पर अपना सेना नहीं भेज सकता है, इसलिए नहीं भेज सकती कि जो कश्मीर अभी भारत में नहीं मिला है। ठीक है, आगे क्या होता है देखिए, 26 अक्टूबर उन्नीस सौ सैंतालीस को राजा ने भारत के विलय पत्र पर हस्ताक्षर किए। 26 अक्टूबर उन्नीस सौ सैंतालीस में क्या होता है, जो राजा हरि सिंह थे उन्होंने भारत के विलय पत्र पर हस्ताक्षर कर देता है, जिससे क्या हो, जो कश्मीर है वह भारत में मिल जाता है। उसके बाद क्या होता है, तभी हमारी सेनाएं वहां पहुंची जिन्होंने पाकिस्तानी सेना को दूर खदेड़ दिया। फिर क्या होता है, हमारे देश का जो सेना है वहां पर जाता है, लेकिन और यहाँ पर क्या होता है, जो पाकिस्तान की जो सेना थे उनको दूर भगा दिया, खदेड़ दिया। लेकिन बहुत देर हो चुका था क्योंकि तीन भाग का एक भाग जो था पाकिस्तान कब्जा कर लिया था। पंडित जवाहरलाल नेहरू ने यह मामला संयुक्त राष्ट्र संघ यानी कि यूएनओ जिसको हम लोग बोलते हैं, यूएनओ में एक होता है सिक्योरिटी काउंसिल यानी कि सुरक्षा परिषद, तो सुरक्षा परिषद को भेजा। वहां यह निर्णय लिया गया कि युद्ध को रोक दिया जाए, मतलब वहां पर यह डिसीजन लिया गया कि ये जो युद्ध चल रहा है इस युद्ध को रोक दिया जाए। युद्ध को रोक दिया गया, लेकिन कश्मीर का लगभग एक तिहाई यानी कि एक बटा तीन भाग पाकिस्तान के कब्जे में चला गया, जिसे उसने आजाद कश्मीर का नाम दिया। बात क्लियर, कोई दिक्कत नहीं है। मतलब यूएनओ के द्वारा जो सिक्योरिटी काउंसिल में जो पास हुआ, ठीक है, उसके अकॉर्डिंग बोला गया कि युद्ध को रोक दो, लेकिन बहुत ही देर हो चुका था। यहाँ पर क्या हुआ कि एक तिहाई भाग यानी कि तीन भाग का एक भाग जो है यहाँ पर पाकिस्तान ने कब्जा कर लिया था। फिर आगे क्या होता है देखिए, जम्मू कश्मीर को भारतीय संविधान में कुछ विशेष दर्जा दिया गया था, जैसे कि अनुच्छेद 370 दिया गया था, पैंतीस ए दिया गया था, जो बहुत ही खतरनाक था। लेकिन ये सब क्या होता है, 5 अगस्त 2019 को ये सब के सबको समाप्त कर दिया जाता है, मतलब नरेंद्र मोदी के द्वारा। कश्मीर की स्थिति में वर्तमान में महत्वपूर्ण परिवर्तन आया है। भारत संविधान का अनुच्छेद जो 370 जम्मू कश्मीर राज्य को विशेष दर्जा प्रदान करता था, यह अत्यंत विवाद का विषय था। अंततः 5 अगस्त 2019 को अनुच्छेद 370 और 35 ए दोनों को क्या कर दिया गया, समाप्त कर दिया गया, राम नाम सत्य हो गया।
आगे चलिए, आगे क्या है देख सकते हैं यहाँ पर कि अनुच्छेद पैंतीस ए के अंतर्गत यह व्यवस्था, ये व्यवस्था की गई थी कि जम्मू कश्मीर के बाहर का कोई भी व्यक्ति वहां संपत्ति नहीं खरीद सकता था, किंतु अब यह प्रतिबंध नहीं रहा, अब ये हर एक चीज हट चुका है। आगे चलिए अगला प्रश्न देख लेते हैं, क्वेश्चन नंबर पांच, जो कि सुपर डुपर हिट प्रश्न है। भारत में राज्यों के पुनर्गठन का विवेचन, विवेचना कीजिए, ठीक है, विवेचना हो जाएगा, विवेचना कीजिए, ठीक है। देखिए जो राज्यों का जो पुनर्गठन हुआ था, देखिए यहाँ पर हमारे देश में जो राज्यों का जो पुनर्गठन हो रहा था, जैसे कि कोई सा भी देश, मतलब कोई यहाँ पर जैसे कि हमारे देश में ना कोई सा भी जो राज्य बना है वह भाषा के आधार पर बनाया गया है। किस आधार पर बनाया गया है? भाषा के आधार पर। तो कैसे क्या हुआ था, कितना दंगा हुआ था, कितना कुछ मतलब प्रॉब्लम हुआ था, हर एक चीज़ के बारे में यहाँ पर हम डिस्कस करने वाले हैं। तो देखिए उन्नीस सौ तिरपन में क्या होता है, सबसे पहले आंध्र प्रदेश जो होता है भाषा के आधार पर राज्य बन जाता है। उस समय राज्य पुनर्गठन अधिनियम लागू नहीं हुआ था। तो जब यहाँ पर आंध्र प्रदेश जब बन जाता है भाषा के आधार पर, तब यहाँ पर क्या होता है, राज्य पुनर्गठन अधिनियम लागू कर दिया जाता है। और राज्य पुनर्गठन अधिनियम जब लागू हो जाता है तो इसके आधार पर यहाँ पर क्या होता है, जो भी हमारे देश में जो भी राज्य है उसका जो पुनर्गठन होगा भाषा के आधार पर होगा। देखिए यहाँ पर साफ साफ मैंने लिखा है कि भाषा के आधार पर राज्यों का पुनर्गठन करने के लिए राज्य पुनर्गठन आयोग का निर्माण किया गया। उन्नीस सौ पचपन में राज्य पुनर्गठन आयोग प्रस्तुत किया गया, जिसका अध्यक्ष न्यायमूर्ति फजल अली थे। उन्नीस सौ पचपन में ये चीज हुआ था। अब देखिए यहाँ पर ये जो आयोग बना, ये जो अधिनियम था, इसमें क्या था कि इस आयोग के अनुसार भाषा के आधार पर सोलह ठो राज्य बनाया जाना था और तीन ठो केंद्र शासित प्रदेश बनाया जाना था। अब ये भाषा के आधार पर, जैसे कि देखिए गुजरात, गुजरात में क्या बोला जाता है, गुजराती भाषा, तो बोला कि यहाँ पर गुजराती भाषा बोला जाता है, इसलिए यहाँ पर ये जो क्षेत्र होगा इसका नाम दे देंगे गुजरात। तो इस प्रकार से वहाँ पर ये चीज होने लगा। देखिए मैंने लिखा है कि राज्य पुनर्गठन आयोग रिपोर्ट में यह सुझाव दिया गया कि मराठी भाषी लोगों का महाराष्ट्र राज्य हो, जो मराठी भाषा बोलते हैं उन लोगों का महाराष्ट्र होगा, गुजराती भाषा लोगों का गुजरात राज्य बने तथा बम्बई नगर को केंद्र शासित प्रदेश बना दिया जाए। यहाँ पर ऐसा बोला गया कि जहाँ पर मराठी भाषा बोलते हैं उसको महाराष्ट्र हो जाएगा, जहाँ पर गुजराती भाषा बोलते हैं गुजरात हो जाएगा और बम्बई को यहाँ पर केंद्र शासित प्रदेश बना दिया जाए। लेकिन यहाँ पर होता क्या देखिए, नेहरू की सरकार ने बम्बई को द्विभाषी राज्य बनाया, इसलिए यहाँ भाषा के आधार पर दंगे शुरू हो गए। भाषा के आधार पर यहाँ पर दंगे शुरू हो गया। फिर लास्ट में क्या था कि उन्नीस सौ साठ में बम्बई राज्य का विभाजन हुआ, उसका पश्चिमी भाग काटकर गुजरात बनाया गया तथा शेष भाग महाराष्ट्र हो गया। उसका मतलब दो पार्ट हो गया, एक हो गया जो पश्चिमी भाग था उसको गुजरात बना दिया गया और जो बाद में जो शेष भाग बच जाता है उसको महाराष्ट्र का नाम दे दिया गया। फिर आगे यहाँ पर क्या होता है कि यही स्थिति पंजाब की भी थी, यहाँ पर भी भाषा के आधार पर दंगे शुरू हो गए, जिससे पंजाब के हिंदी भाषी क्षेत्रों को अलग करके हरियाणा राज्य बना दिया गया और चंडीगढ़ को केंद्र शासित प्रदेश बना दिया गया। पंजाब में भी ये चीज हो गया। फिर आगे देखिए यहाँ पर आगे क्या है कि इस प्रकार भारतीय संघ में भाषा के आधार पर सोलह राज्यों की स्थापना हुई।
और इस प्रकार राज्यों के पुनर्गठन का काम चलता रहा, ठीक है। और इस प्रकार से भाषा के आधार पर हमारा यहाँ पर बनना सब कुछ शुरू हो गया। आगे चलिए, अगला जो प्रश्न है, अच्छा प्रश्न है, देख सकते हैं कि राष्ट्र निर्माण पर नेहरू के प्रस्ताव का वर्णन कीजिए, या फिर स्वतंत्रता के बाद भारत के समक्ष राष्ट्र निर्माण की चुनौतियों पर एक निबंध लिखिए। आप देख सकते हैं Jac Board 2013 में पूछा गया प्रश्न है, Jac Board 2020 में पूछा गया प्रश्न है, दोनों प्रश्न एक ही है, दोनों का उत्तर भी यहाँ पर एक ही होने वाला है। चलिए आगे चलते हैं, एक एक करके यहाँ पर हम लोग देख लेते हैं। यहाँ पर क्या देखिए, यहाँ पर जो भारत के सामने जो चुनौती आया था, देखिए यहाँ पर जैसे हमारे देश को यहाँ पर जैसे कि जो स्वतंत्रता मिला था उन्नीस सौ सैंतालीस में, तो यहाँ पर जैसे कि भारत और पाकिस्तान का जो निर्माण होने वाला था, यहाँ पर जो विभाजन होने वाला था, धर्म के आधार पर होना था। और भारत भी हमारा एक बहुत ही बड़ा देश है, यहाँ पर बहुत सारे भाषा बोलने वाले लोग हैं, यहाँ पर बहुत सारे अलग अलग संस्कृति के लोग हैं, जाति के आधार पर अलग अलग लोग हैं, संप्रदाय के अलग संप्रदाय के आधार पर अलग अलग लोग हैं। तो यहाँ पर एक बहुत ही दिक्कत था कि देखिए यहाँ पर विभाजन भी होना है और यहाँ पर जो एकता अखंडता है ये भी बन, मतलब बरकरार रहना चाहिए। तो ये सब चीज़ यहाँ पर बोला गया है। पहला पॉइंट कि भारत के सामने पहली चुनौती एकता और अखंडता की चुनौती थी। भारत अपने आकार और विविधता में किसी महादेश के बराबर था। यहाँ विभिन्न भाषा, संस्कृति और धर्मों के लोग रहते हैं। इन सभी को एकजुट करने की चुनौती थी। यह हो गया पहला चुनौती। दूसरा चुनौती ध्यान से सुनिएगा, यहाँ पर देखिए अब भारत में यहाँ पर संविधान बन गया, लोकतंत्र व्यवस्था आएगा, यानी कि लोकतांत्रिक शासन व्यवस्था यहाँ पर लागू होने वाला है। लेकिन लोगों को लोकतंत्र के बारे में कुछ भी आइडिया नहीं था। उनको पहले राजा महाराजा के बारे में ही नॉलेज था, उन लोग राजा महाराजा को ही सब कुछ मानते थे। अब जब लोकतंत्र होगा तो वोटिंग होगा, वोट के बारे में किन, किन्हीं को पता नहीं है। अब वोटिंग जब होगा तो मतदान के लिए हर एक चीज़ किया जाएगा, मतदान के लिए पहचान पत्र, मतलब जो सीमा किया जाएगा, सीमांकन किया जाएगा, कहाँ से कहाँ तक किस सीमा में क्या होगा, ये सब बहुत बड़ी बड़ी यहाँ पर ये चुनौती है। तो दूसरी चुनौती थी लोकतंत्र को कैसे स्थापित किया जाए, क्योंकि भारत में लोगों को लोकतंत्र का मतलब ही नहीं पता था कि लोकतंत्र आखिर कहते किसे हैं। घर घर जाकर लोगों को लोकतंत्र का मतलब समझाना था, क्योंकि लोग तो राजा महाराजा को ही अपना सब कुछ मानते थे। जाहिर सी बात है उस टाइम का राजा महाराजा था तो राजा महाराजा को ही सब कुछ मानते थे। ऐसे में लोगों को लोकतंत्र का मतलब समझाना बहुत मुश्किल था। मतदाता सूची बनानी थी, चुनाव क्षेत्र का सीमांकन भी करना था, तो ये सब बहुत ही ज़्यादा दिक्कत था, कैसे क्या होगा, बहुत ही मतलब प्रॉब्लम वाला यहाँ पर चीज़ था। और इस तरीके से लंबे तैयारी के बाद पहले चुनाव सन उन्नीस सौ बावन में हुए। देखिए परीक्षा में प्रश्न ऐसे पूछा जा सकता है कि पहला जो आम चुनाव है कब हुआ था, तो उन्नीस सौ बावन में हुआ था। इसलिए चुनाव करवाना और लोकतंत्र अपनाना किसी चुनौती से कम नहीं था। ये तो हो गया। तीसरा चुनौती देखिए यहाँ पर क्या है, विकास की चुनौती। अभी विकास की चुनौती क्या है, ध्यान से सुनिएगा। देखिए मैं आपको जो जो बता रहा हूँ आप लोग ध्यान से सुन लेंगे ना तो आप लोग परीक्षा में लिख देंगे, आपको यहाँ पर कुछ भी पढ़ना नहीं है। देखिए तीसरा चुनौती है विकास का चुनौती। देखिए आप सबको पता है कि हमारा जो देश था बहुत दिनों से गुलाम था, बहुत कई वर्षों से, कई सालों से गुलाम था। तो इस बीच क्या हुआ था, जो भी अंग्रेज था भारत का मतलब मैक्सिमम जो भी मतलब जो मतलब कॉस्टली कॉस्टली जो कीमती सामान है उसको एकदम लूट पाट के ले चल गया। भारत का जो स्थिति है एकदम डगमगा गया, विकास के स्तर पर एकदम डाउन हो गया। तो यहाँ पर विकास भी करना था और यहाँ पर विकास के लिए जैसे कि हमारा यहाँ पर जो संविधान बनाया जाएगा, जैसे कि आप सबको पता होगा, जैसे कि हम लोग हम लोगों ने सोवियत संघ के बारे में पढ़ा है, अमेरिका के बारे में पढ़ा है। अमेरिका हमारा क्या था, पूंजीवादी देश था। तो यहाँ पर एक समस्या है, मतलब यहाँ पर जो भी संविधान निर्माता उन लोग सोचने लगे कि हम लोग जो करेंगे यहाँ पर अमेरिका का कंसेप्ट अपनाएंगे या फिर सोवियत संघ का। जैसे सोवियत संघ हमारा साम्य साम्यवादी या फिर साम्राज्यवादी जो भी है, तो जो भी बोलेंगे दोनों का माने एक ही होता। तो यहाँ पर साम्यवादी कंसेप्ट अपनाएंगे या फिर पूंजीवादी वाला अपनाएंगे, बहुत ही बड़ा कंफ्यूजन था। तो वहाँ के मतलब एक्चुअली भारत के जो मतलब यहाँ पर जो भी मतलब संशोधन कर रहे थे किस प्रकार से क्या होना चाहिए विकास के बारे में, तो उन्होंने क्या किया, अमेरिका का भी कुछ कंसेप्ट लिया, सोवियत संघ का भी कुछ कंसेप्ट लिया, इधर उधर का भी थोड़ा बहुत कंसेप्ट लिया। तो उन्होंने क्या किया, कोई एक पर्टिकुलर चीज को नहीं किया, बल्कि उन्होंने क्या किया कि मिश्रित अर्थव्यवस्था का निर्माण किया, जो कि यहाँ पर मैंने साफ साफ लिख दिया है, आप लोग पढ़ के समझ सकते हैं कि तीसरी चुनौती थी कि विकास करने की चुनौती, तीसरी चुनौती थी विकास करने की चुनौती। अंग्रेजी शासन की वजह से भारत बहुत ज़्यादा पिछड़ गया था। अब हमें तेजी से तरक्की करके आगे बढ़ना था। तरक्की करने या फिर विकास करने के दो रास्ते थे, एक तो अमेरिका का पूंजीवादी वाला रास्ता था और दूसरा सोवियत संघ का समाजवादी वाला रास्ता था। अब किस रास्ता पे चलना है ये मतलब तय करना था। अब विकास करने के लिए कौन से रास्ते पर चले, अमेरिका के पूंजीवादी रास्ते को अपनाया जाए या फिर सोवियत संघ के समाजवादी रास्ते को अपनाया जाए। विकास को लेकर यह विवाद पैदा हो गया कि भारत के विकास के लिए आखिर किस रास्ते को अपनाया जाए, मतलब बहुत ज़्यादा दिक्कत, बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम, बहुत ज़्यादा इशू होने लगा। लंबे वाद विवाद के बाद भारत में मिश्रित अर्थव्यवस्था, जो कि बहुत ही सुपर डुपर हिट व्यवस्था है, को अपनाया गया और आर्थिक नियोजन को अपनाया गया। इस तरह भारत को इन चुनौतियों का सामना करना पड़ा। आज़ादी के तुरंत बाद बंटवारा भी हुआ, बंटवारा में भी चुनौती है, धार्मिक आधार पर यहाँ पर होना है। देखिए यहाँ पर ये जो पॉइंट होगा, इतना जो लंबा चौड़ा लिखा हुआ है, यहाँ पर मैं आपको सिंपल तरीके से, इजी तरीके से समझा देता हूँ। देखिए यहाँ पर अब तो सब कुछ हो गया, यहाँ पर बंटवारा भी होना है और बंटवारा यहाँ पर हो रहा है धर्म के आधार पर, यहाँ पर धर्म के आधार पर, धर्म के आधार पर बंटवारा होना है, ये तो एक इशू है। अब देखिए यहाँ पर जैसे कि भारत और पाकिस्तान का निर्माण होना है तो होता क्या है, सबसे पहले यहाँ पर जो बंटवारा होता है, सबसे पहले होता है ब्रिटिश इंडिया या फिर जो ब्रिटिश प्रांत है वहां से शुरू होता है। ब्रिटिश प्रांत माने क्या हो गया, जहां पर ब्रिटिश डायरेक्टली शासन करते थे, तो वहां से शुरू हो गया। तो ब्रिटिश प्रांत को क्या हुआ, ब्रिटिश प्रांत को भारत में ही मिला लिया गया, ये एक बात हो गया। दूसरा बात क्या हुआ, फिर हमारे देसी रियासत में अब करना है, तो देसी रियासत क्या हो गया, जहां पर राजा महाराजा शासन करते थे उसको देसी रियासत बोलते हैं। अब देसी रियासत के पास तीन ऑप्शन रखा गया। तीन ऑप्शन क्या क्या था, पहला ऑप्शन रखा गया कि या तो तुम भारत में मिल जाओ, दूसरा ऑप्शन था कि या तो तुम पाकिस्तान में मिल जाओ, तीसरा ऑप्शन था या तो तुम अपने आप में स्वतंत्र रहो, ना तो भारत में मिलो और ना ही पाकिस्तान में मिलो। तो ये सब चीज़ यहाँ पर ये भी एक चुनौती से कम नहीं था। फिर देखिए यहाँ पर मैंने लिख दिया है, आज़ादी के बाद जो बंटवारा हुआ वह बहुत ही खतरनाक था, बहुत मुश्किल था, क्योंकि बंटवारा धर्म के आधार पर किया गया था और यह तय किया गया कि ब्रिटिश इंडिया में पूरे भारत को हम ब्रिटिश इंडिया ही कहते हैं। भारत के कुछ हिस्सों पर अंग्रेजों का कब्जा था और कुछ हिस्सों पर राजा महाराजाओं शासन करते थे या फिर राज करते थे, जो भी है।
आगे चलिए, तो जिस हिस्से पर ब्रिटिश का कब्जा था उस हिस्से को हम ब्रिटिश इंडिया कहते थे और जिस हिस्से पर राजा महाराजा का कब्जा था उसे देसी रियासत कहते थे। इस तरीके से भारत का बंटवारा बहुत ही मुश्किल हो गया क्योंकि बंटवारा धर्म के आधार पर किया गया था, ठीक है। और यह तय किया गया कि ब्रिटिश इंडिया में जहां पर मुसलमान ज़्यादा है वहां पर पाकिस्तान बना दिया जाए और जहां और बाकी बचे हुए हिस्से को हिंदुस्तान बना दिया जाएगा। मतलब इस प्रकार का रूल लागू किया गया कि जहां पर मुसलमान अधिक मात्रा में रहेगा ब्रिटिश इंडिया में, ठीक है, फिर ब्रिटिश प्रांत में जहां पर मुसलमान अधिक मात्रा में रहेगा उसको पाकिस्तान बना देंगे, जहां पर बाद में जो भी बच जाएगा उसको हिंदुस्तान बना देंगे। फिर आगे क्या होता है देख लीजिए, यहाँ पर यहाँ पर आगे क्या है कि इस तरीके से भारत का बंटवारा किया गया। ब्रिटिश इंडिया के बंटवारे के बाद रियासतों की समस्या पैदा हुई कि रियासतों के साथ आखिर क्या किया जाएगा और यह फैसला रियासतों के शासकों पर छोड़ दिया गया। अब हर शासक के सामने तीन रास्ते थे, मैंने आपको बताया। पहला रास्ता था क्या तो भारत में मिल जाना, दूसरा पाकिस्तान में मिल जाना, तीसरा आज़ाद रहने का विकल्प था, यानी ना तो पाकिस्तान में मिलना और ना ही भारत में मिलना, जो कि यहाँ पर मैंने आपको साफ साफ बता दिया। अब देखिए हमारे पास जो क्वेश्चन नंबर ये जो सात है और ये जो क्वेश्चन नंबर आठ है, सुपर डुपर एकदम लाजवाब प्रश्न है, परीक्षा में पूछा जा सकता है। जब 2016 में भी पूछा गया कि भारत विभाजन के समय के हैदराबाद और मणिपुर की देसी रियासतों पर एक निबंध लिखिए। इसके बारे में आपको क्या करूंगा अगले लेक्चर में बताऊं क्योंकि वीडियो का लेंथ बहुत बड़ा हो चुका है। ये वाला जो क्वेश्चन है इसको मैं आपको अगले लेक्चर में बता रहा हूँ। और यहाँ पर ये जो दिया गया है ये भी 2020 में पूछा गया प्रश्न है, देख लीजिए। क्या आज़ादी के समय देसी रियासतों की क्या स्थिति थी, देसी रियासतों के भारत के साथ विलय में सरदार पटेल के योगदान का मूल्यांकन कीजिए। सुपर डुपर हिट प्रश्न है, इसको हम लोग ये जो दो प्रश्न बचा इसको हम लोग अगले लेक्चर में अब ये थोड़ी देर बाद हम लोग डिस्कस करने वाले हैं। तो चलिए अगर आपको वीडियो पसंद है तो वीडियो को लाइक करिए, जितना हो सके वीडियो को शेयर कर दें। तो मिलते हैं अगले वीडियो में। थैंक यू, जय हिंद।